नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ पर BA 2nd semester हमारा चल रहा था, BA 2nd semester जिसमें हम पढ़ रहे थे history. क्या पढ़ रहे हैं भाई? हम पढ़ रहे थे history और history के अंतर्गत देखने वाले हैं। अब देखो, हमने दिल्ली सल्तनत आपका पूरा करा दिया, अब हम करा रहे हैं मुगल सल्तनत, ठीक है। तो मुगल सल्तनत हमारा स्टार्ट होगा, बाबर से स्टार्ट होता है, सभी को पता है। तो पहले ओवरव्यू इसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो हम किसको पढ़ने वाले हैं? हम पढ़ने वाले हैं मुगल सल्तनत के बारे में। तो मुगल सल्तनत में आपको सबको पता है बाबर से स्टार्ट होगा, ठीक है, बाबर से स्टार्ट होगा और औरंगजेब तक यहाँ पर चलेगा। उसके बाद में तुम्हारे शिवाजी आएंगे, शिवाजी के बाद में आपके जो सूफी संत वगैरह हैं वो थोड़े से आएंगे इसके अंतर्गत, तो उसको हम यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं। थोड़ा मैंने ओवरव्यू आपको बता दिया कि क्या क्या हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो अब करते हैं स्टार्ट, पूरा खत्म करने वाले हैं दो ही वीडियो में, ठीक है। तो अब करते हैं बाबर। तो बाबर के पिता का क्या नाम था? आपको पता है पानीपत का युद्ध हुआ था, उसके बाद इब्राहिम लोदी मारा जाता है और यहाँ पर 21 अप्रैल 1526 में, कब? 21 अप्रैल 1526 में क्या बनेगा? 21 अप्रैल 1526 के बाद यहाँ पर मुगल सल्तनत की नींव डालता है कौन? बाबर। अब बाबर को स्टार्ट करते हैं। तो बाबर के पिता का नाम क्या था? बाबर के पिता का नाम बाबा। बाबा कैसे होते? उम्र में ज़्यादा होते हैं, तो उम्र ऐसे याद कर लो। तो बाबा के पिता का नाम क्या था? मिर्जा उमर शेख था। कौन था? मिर्जा उमर शेख था। आराम से याद हो जाएगा। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन अकबर का पुत्र, सॉरी बाबर का पुत्र नहीं था? तो निम्नलिखित में से कौन बाबर का पुत्र नहीं था ये बताना है। तो बाबर के पुत्रों के बारे में मैंने सब बता रखा है, हुमायूं, कामरान, अस्करी, हिंदाल। कौन थे? हुमायूं था, कामरान था, अस्करी था और कौन था? हिंदाल था। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। चार बेटे इसके हुआ करते थे बाबर के, कौन? हुमायूं, कामरान, अस्करी, हिंदाल। तो बार बार पढ़ोगे तो बिल्कुल याद रहेगा, हुमायूं, कामरान, अस्करी, हिंदाल, हुमायूं, कामरान, अस्करी, हिंदाल। तीन चार बार आप रिपीट करो तो आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन बाबर का पुत्र नहीं था? तो हुमायूं था, कामरान था, अस्करी था और हिंदाल था, मगर अकबर इसका पुत्र नहीं था। तो यही हमारा आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगली बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध जो हुआ था 21 अप्रैल 1526 में। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? 21 अप्रैल 1526 आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगले बात करते हैं, पानीपत का प्रथम युद्ध किसके मध्य लड़ा गया था? जो पानीपत का प्रथम युद्ध था वो किसके मध्य लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था बाबर और इब्राहिम लोदी के द्वारा, ठीक है, बाबर और इब्राहिम लोदी के द्वारा लड़ा गया था। अगली बात करते हैं, पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 में विजय हुआ था। तो मैं बार बार क्यों पढ़ा रहा हूँ 21 अप्रैल 1526, नहीं भी है फिर भी बोल रहा हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको याद हो जाए। तो पानीपत के <clears throat> प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 में कौन विजय हुआ था? तो विजय हुआ था कौन? बाबर, और इब्राहिम लोदी हार गया था और मारा भी गया था। अगली बात करते हैं, किस युद्ध में इब्राहिम लोदी बाबर द्वारा पराजित हुआ था? तो वह हुआ था पानीपत का युद्ध पहला, जो हुआ था 21 अप्रैल 1526 में। अगले बात करते हैं, युद्ध की युद्ध की तुलुगमा पद्धति को बाबर ने सीखा था। अब देखो क्वेश्चन कितना डीपली क्वेश्चन आ गया यहाँ पर, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन और डीपली क्वेश्चन उसने उठाया। वैसे आपसे सिंपली पूछता तो बाबर ने किस युद्ध नीति को अपनाया था, तो वह थी तुलुगमा तुलुगमा पद्धति युद्ध में अपनाई थी इसने, और इसी के तहत पानीपत का युद्ध जीता था। इब्राहिम लोदी की एक लाख सेना थी और बाबर की सिर्फ तीस हजार सेना ने एक लाख सेना को हरा दिया। तो आप समझ सकते हो सिर्फ तुलुगमा पद्धति के द्वारा, इसीलिए बहुत पूछी जाती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये अपनाई कहाँ से थी, तो ये उज्बेकों से अपनाई थी। कहाँ से? इसने उज्बेकों से सीखा था। ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, थोड़ा सा डीपली क्वेश्चन पूछा गया है। अगली बात करते हैं, बाबर के आक्रमण के समय मेवाड़ का सबसे शक्तिशाली राजा कौन हुआ करता था? तो मेवाड़ का सबसे शक्तिशाली राजा जो हुआ करता था वो था राणा सांगा। कौन था? राणा सांगा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगले बात करते हैं, <coughs> यहाँ देखा है खानवा का युद्ध कब और किसके मध्य लड़ा गया था? जो खानवा का युद्ध था वो लड़ा गया था खानवा का युद्ध 1527 में हुआ था। ये हुआ था बाबर और राणा सांगा के बीच। खानवा का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था 1527 में बाबर और राणा सांगा के बीच देखने को मिलेगा। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच ये पानीपत का प्रथम युद्ध है, पानीपत का प्रथम युद्ध देखने को मिल जाता है। और बाबर और मेदिनी राय, बाबर और मेदिनी राय ये 28 में होता है, 28 में होता है बाबर और मेदिनी राय के बीच, ठीक है। ये होता है तुम्हारा चंदेरी का युद्ध। कौन सा? चंदेरी का युद्ध यहाँ पर देखने को आपको मिलता है। वही बात करें इब्राहिम लोदी राणा सांगा 27 में तो होता ही नहीं है, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? खानवा का युद्ध हुआ था बाबर और राणा के बीच 1527 में। बाबर ने चार युद्ध लड़े थे, यहीं पर याद कर लो, बाबर ने चार युद्ध लड़े थे। एक जब आया था तो 1526 में, फिर 1527 में, फिर 1528 में, फिर 1529 में, लगातार चार युद्ध लड़े और 1530 में मृत्यु हुई, ठीक है। तो 1526 में आप देखोगे पानीपत का युद्ध देखने को मिलेगा, ठीक है, बाबर और इब्राहिम लोदी। 27 में आपको खानवा का देखने को मिलेगा, राणा सांगा बाबर। 28 में आपको देखने को मिलेगा चंदेरी का, जो मेदिनी राय और चंदेरी <clears throat> है ना, चंदेरी का मेदिनी राय और बाबर के बीच। और 29 में लेगा आपका घाघरा का। घाघरा का जो युद्ध होता है वो होता है अफगान और बाबर के बीच। और 30 में उसकी मृत्यु हो जाती है। पहली जो दरगाह है इसकी वो आगरा में है और दूसरी दरगाह कहाँ मिलेगी आपको? काबुल में देखने को मिलेगी। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है, ठीक है। <clears throat> दरगाह नहीं कहते हैं इनको, इसकी समाधियाँ कह सकते हैं, ठीक है, कहाँ दफनाया गया है। अगली बात करते हैं, खानवा के युद्ध में बाबर ने पराजित किया था। तो खानवा के युद्ध में बाबर ने किससे पराजित किया था? राणा सांगा को पराजित किया था। अगली बात करते हैं, खानवा कहाँ है, खानवा है कहाँ पर, ये आपको बताना है। तो खानवा जो है वो आगरा के निकट पड़ता है खानवा, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अगले बढ़ते हैं, बाबर ने युद्ध, बाबर ने किस युद्ध में, किस युद्ध के बाद गाजी की उपाधि धारण किया, धारण की थी? तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि बाबर ने गाजी की उपाधि धारण कब की थी, कौन से युद्ध के बाद की थी? तो वह था खानवा का युद्ध 1527 वाला, ठीक है। इसी के तहत बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी, ठीक है। बाकी देखें पानीपत का युद्ध 1526, चंदेरी 28, घाघरा 29, ठीक है। अगले बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदेरी के किस शासक के विरुद्ध बाबर ने 1528 में आक्रमण किया? तो चंदेरी का शासक हुआ करता था जिसका नाम था मेदिनी राय, तो इसके बीच ये आक्रमण हुआ था। अगले बात करते हैं बाबर की मृत्यु कब हो गई थी? तो मैंने अभी बताया था लगातार युद्ध लड़ने के बाद 1530 में इसकी मृत्यु हो जाती है। पहले जो दफनाया गया था वो आगरा में दफनाया गया था। आगरा में इसकी एक बात करते हैं समाधि है, और एक है कहाँ पर, काबुल में। इसकी पत्नी ने कहा कि इसकी इनकी इच्छा थी काबुल में मुझे दफनाया जाए, तो फिर काबुल में इसे दफना दिया जाता है। अगली बात करते हैं बाबर की मृत्यु के उपरांत शासक बना, कौन बना था? बाबर की मृत्यु जब हो जाती है उसके बाद उसका बेटा हुमायूं बनता है, दिल्ली की गद्दी पर बैठता है, ठीक है। अब यहाँ पर स्टार्ट होगा हुमायूं। बात करते हैं हुमायूं गद्दी पर कब बैठा था? हुमायूं गद्दी पर कब बैठा था? <coughs> बताएंगे सभी लोग, हुमायूं गद्दी पर कब बैठा था? देखो बात करते हैं बाबर कब मरा था, पहले तो ये देखो बाबर की मृत्यु कब हुई थी आपको के 1530 में, तो गद्दी पर कब बैठेगा? 1530 में ही, तो यहाँ पर 1530 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगली बात करते हैं हुमायूं तथा बहादुर शाह के मध्य संघर्ष कब हुआ था? हुमायूं और बहादुर, कोई बहादुर होगा तो उसके अंदर खून तपता होगा, है ना, तो तीन पाँच आप यहाँ पर याद करोगे तपता, तो ऐसे याद कर लो तीन पाँच क्या हो जाएगा 1535। तो हुमायूं और बहादुर शाह के मध्य संघर्ष कब हुआ था? 1535 में देखने को मिलेगा। अगले बात करते हैं बिलग्राम अथवा कन्नौज का युद्ध कब हुआ था? तो बिलग्राम अथवा कन्नौज का जो होता है वो शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच 1540 में देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर दो युद्ध करो, हुमायूं के बीच दो युद्ध देखने को मिलते हैं हुमायूं के, जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। हुमायूं के दो युद्ध होंगे, हुमायूं और शेर शाह के बीच, हुमायूं और शेर शाह के बीच दो युद्ध देखने को मिलेंगे। एक हो जाएगा तुम्हारा किसका, चौसा का युद्ध देखने को मिलेगा, चौसा का युद्ध, और एक मिलेगा तुम्हारे कन्नौज या फिर बिलग्राम का युद्ध। कौन सा? कन्नौज अथवा इसको बिलग्राम भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? बिलग्राम भी कहते हैं। बिलग्राम का युद्ध होता है पंद्रह सौ चालीस में, सॉरी पंद्रह सौ चालीस में, हाँ ठीक है। और चौसा का युद्ध होता है पंद्रह सौ उनतालीस में, पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का। एक वर्ष के बाद कन्नौज या फिर बिलग्राम का युद्ध होता है जो होता है पंद्रह सौ चालीस में, जिसमें हुमायूं हार जाता है और एक नया वंश की यहाँ पर स्टार्ट होता है जो सूरी वंश से कहते हैं। तो बात करेंगे बिलग्राम अथवा कन्नौज का युद्ध कब लड़ा गया था, तो ये 1540 में लड़ा गया था। अगले बात करते हैं हुमायूं किस वर्ष भारत से निष्कासित हो गया, तो हारा कौन सा था? कन्नौज के युद्ध में, तो 1540 में ये भारत छोड़कर भाग जाता है। तो आंसर क्या रहेगा? 1540 में। हुमायूं किस वर्ष भारत से निष्कासित हो गया था, तो 1540 में। अगले बात करते हैं हुमायूं ने देव बात दोहरिया, हुमायूं ने दोहरिया का युद्ध किस शासन के विरुद्ध लड़ा था? हुमायूं ने दोहरिया का युद्ध किस शासक के विरुद्ध लड़ा था, ये आपको यहाँ पर बताना। तो हुमायूं ने दोहरिया का जो लड़ा था वो महमूद लोदी के मध्य लड़ा था। किसके? महमूद लोदी के मध्य लड़ा था, जो किसका, किसका भाई था? जो इब्राहिम लोदी का भाई था, जो एक अफगान था। अगली बात करते हैं, हुमायूं को राखी भेजकर किसने सहायता मांगी थी? हुमायूं को राखी भेजकर किसने सहायता मांगी थी? तो रानी कर्णावती ने ये सहायता मांगी थी हुमायूं को राखी भेजकर। अगली बात करते हैं, दीन ए पन्ना नामक नगर की स्थापना किसने की थी? दीन ए पन्ना नामक नगर की स्थापना हुमायूं ने की थी। और इसी दीन ए पन्ना नामक एक बात, एक बात करते हैं पुस्तकालय था, इसी की सीढ़ियों से गिरकर हुमायूं की मृत्यु भी हो जाती है। अगली बात करते हैं, हुमायूं की मृत्यु कब हुई थी? तो हुमायूं की मृत्यु कब हुई थी ये आपको यहाँ पर बताना है। <coughs> हुमायूं की मृत्यु कब हुई थी बताएंगे, इसका आंसर क्या रहेगा? तो हुमायूं की मृत्यु जाती है वो हो जाती है 1556 में। सबको बताया, देखो बता दूं एक बार फिर रिपीट करूं तो हुमायूं दो युद्ध लड़ता है, हुमायूं दो युद्ध लड़ता है, एक लड़ता है पंद्रह सौ उनतालीस में, एक लड़ता है 1540 में। उसके बाद में शेर शाह सूरी आ जाता है। शेर शाह सूरी सूरी वंश की स्थापना करता है हुमायूं को भगाकर, और ये करता है 15 साल तक कब्जा करता है। 15 साल तक सूरी वंश आपको देखने को मिलेगा, जो कब तक चलेगा? कम से कम चलेगा ये आपके पंद्रह सौ चौवन के करीब में चलता है, पंद्रह सौ चौवन, सॉरी पंद्रह सौ पचपन, पंद्रह सौ पचपन के करीब में चलता है ये 1555। उसके बाद में 1556 का जो कार्यकाल आता है वो दोबारा शेर सूरी वंश पर आक्रमण करके हुमायूं अपनी गद्दी फिर हासिल कर लेता है, और उसके बाद में 1556 में ही इसकी मृत्यु हो जाती है। तो ये हो जाता है कि हुमायूं की मृत्यु कब हुई थी, तो 1556 में इसकी मृत्यु होती है। ये थोड़ी सी कहानी है, अगर याद कर लोगे तो सब कुछ आपको याद हो जाएगा यहाँ पर। अगले बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा करते हैं थोड़ा सा। यहाँ देखा है, वह जीवन भर लड़कता रहा, लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ा कर ही उसकी मृत्यु हो गई। हुमायूं के संबंध में यह कथन किस विद्वान का है? क्योंकि आपको पता है दीन पन्ना भवन से ही इसकी सीढ़ियों से गिरकर मृत्यु हो जाती है हुमायूं की, ठीक है। तो बात करते हैं ये किसने कहा है? ये कहा है लैन पूल ने। किसने? लैन पूल ने ये कथन कहा है। कथन बहुत इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन एग्जाम को छोड़ो, अपने एग्जाम को छोड़ो, कंपटीशन एग्जाम में भी ये पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है इसका। अगले बात करते हैं शेर शाह सूरी वंश के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी सी, क्योंकि अब चौसे के बाद कौन आएगा, सूरी वंश की स्थापना हो जाएगी। तो बात करते हैं चौसा का युद्ध कब लड़ा गया था, तो ये लड़ा गया था पंद्रह सौ उनतालीस में, मैंने पहले ही बताया। उसके बाद बिलग्राम अथवा कन्नौज का युद्ध होगा 1540 में।
अगली बात करते हैं, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में किसके मध्य लड़ा गया था? तो हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच ये लड़ा गया था। हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच हुआ था। यहाँ पर हुमायूं अभी जीता नहीं था, बात करते हैं बराबर की हुई थी दोनों में, ठीक है। अगली बात करते हैं, किस युद्ध में शेरशाह ने हुमायूं को परास्त कर सूरी वंश की स्थापना की थी? तो वह था बिलग्राम अथवा कन्नौज का युद्ध 1540 वाला। तो ये कहाँ पर है? ये आपको ऑप्शन नंबर सा में देखने को मिलेगा कि बिलग्राम अथवा कन्नौज का युद्ध 1540। अगली बात करते हैं, शेर शाह सूरी गद्दी पर कब बैठा था? <coughs> शेर शाह सूरी गद्दी पर कब बैठा था? तो शेर शाह सूरी गद्दी पर बैठा था 1540 में। पांच वर्ष तक शेर शाह सूरी कार्यभार संभालता है, उसके बाद इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। अगली बात करते हैं, शेर खां के नाम से कौन जाना जाता है? क्योंकि इसने शेर मार दिया था तलवार से, तो इसीलिए शेर खां कहते थे शेरशाह सूरी के लिए। अगली बात करते हैं, शेर खां को शेर खां की उपाधि किसने दी थी? तो ये दी थी बहार खां लोहानी ने। किसने? बहार खां लोहानी ने। तलवार की लो, ऐसे याद कर लो, लोहे की तलवार से शेर खां ने शेर को मार दिया था, इसीलिए इनको शेर खां की उपाधि दी गई। ऐसे इसको याद कर सकते हो। अगली बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सम्राट के रूप में शेरशाह ने कितने वर्ष शासन किया था? तो भारत के सम्राट के रूप में शेरशाह ने पांच वर्षों तक शासन किया था। कितने? पांच वर्षों तक शासन <coughs> सॉरी किया था, ठीक है। मैंने बताया आपको 1540 से लेकर 1540 से लेकर 1545 तक ये जीवित रह पाता है। उसके बाद जो शेर शाह सूरी है कलंजर के किले में इसकी मृत्यु हो जाती है तोप फटने से, <clears throat> ठीक है। चांदी का सिक्का अथवा रुपया सर्वप्रथम किसने चलाया था? चांदी का सिक्का अथवा रुपया, ध्यान रखना, चांदी का सिक्का पूछे या फिर रुपया पूछे तो किसने चलाया था? तो वह चलाया था शेर शाह सूरी ने। किसने? शेर शाह सूरी ने। सिक्का पूछेगा तब, वैसे तो बहुत सारे सिक्के चलाए थे, रुपया सिक्का पूछे तब, तो ये चलाया था शेर शाह सूरी ने, ठीक है। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस किस आ, किसने अपहृत लोगों के संबंध में जानकारी एकत्र की तथा उन्हें गुजारा भत्ता दिया? तो ये किसने दिया था ये बताना है। निम्नलिखित में से किसने अपाहित लोगों को, जो सॉरी अपाहिज है, अपाहिज लोगों के संबंध में जानकारी एकत्र की और उन्हें गुजारा भत्ता भी दिया, तो ये किसने दिया था? शेर शाह सूरी ने दिया था। किसने? शेर शाह सूरी ने दिया था। अगला है, शेर शाह सूरी की मृत्यु कब हो गई थी? तो मैंने कहा था 1540 से कार्यकाल समाप्त था 1545। अब 1545 यहाँ पर भी है, 1545 यहाँ पर भी है, 1545 यहाँ पर भी है। अब हमें याद करना है कि कौन सा बिल्कुल सही होगा, तो सही होगा 22 मई 1545। कौन सा? 22 मई 1545। तो शेर शाह सूरी की मृत्यु कब हुई थी? 22 मई 1545 तो इसकी मृत्यु हो जाती है। अगली बात करते हैं, किस सैन्य अभियान के समय शेर शाह की मृत्यु हुई? किस सैन्य अभियान के समय शेरशाह की मृत्यु हुई थी? तो वह हुई थी कलिंजर अभियान के समय। कौन सा? कलिंजर के किला जो था उसमें तोप के फटने से तोप तोप थोड़ा कमजोर था, सारे तोप जो थे उनके गोले खत्म हो गए थे, एक गोला बचा था। तो वह तोप जो था बहुत कमजोर था, उसमें छीड़ियाँ थीं, तो उसने अपने शरीर को पकड़ लिया था, वरना खुद मर जाता, वैसे ही मर रहा था। तो उसने कहा क्यों ना मार के ही मरा है। तो इस प्रकार से इसने तोप को गले लगा लिया और उसके फटने से फिर मृत्यु हो जाती है इसकी। तो किस सैन्य अभियान के समय शेरशाह सूरी की मृत्यु होती? कलंजर के अभियान के समय। अगले बात करते हैं शेरशाह का उत्तराधिकारी कौन था? तो शेरशाह का उत्तराधिकारी बनता है इस्लाम शाह। कौन बनता है? इस्लाम शाह इसका उत्तराधिकारी बन जाता है। अगले बात करते हैं, अब बात करेंगे अकबर के बारे में, ठीक है, क्योंकि हुमायूं का बेटा चौदह वर्ष की उम्र में बैठेगा गद्दी पर, ठीक है। <clears throat> तो बात करते हैं अकबर का जन्म कब कहाँ हुआ था। अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? ये मिटने से बच गया है, सॉरी, ये अमरकोट में हुआ था। आ से अकबर, आ से अमरकोट, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो बात करते हैं अकबर का संरक्षक कौन था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अकबर का संरक्षक था बैरम खां। कौन था? बैरम खां हुआ करता था। <clears throat> अगले बात करते हैं पेटीकोट सरकार। ये भैया जी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा डीपली क्वेश्चन दे रखा है, थोड़ा सा डीपली क्वेश्चन पूछा गया बस। ये पेटीकोट सरकार क्या है? जब अकबर एक स्त्री के मोह जाल में फंस जाता है, कौन? <clears throat> जब अकबर एक स्त्री के प्रभाव में आ जाता है, उसके मोह जाल में फंस जाता है, कम से कम चार साल बर्बाद करता है, इसने चार साल एक औरत के चक्कर में ये बर्बाद कर देता है, एक स्त्री के चक्कर में बर्बाद कर देता है, उसी घटना के लिए पेटीकोट सरकार कहा जाता है। तो पेटीकोट सरकार जो था वो 1560 से लेकर 1564 का कार्यकाल जो है वो पेटीकोट सरकार के काल से जाना जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और थोड़ा डीपली क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर। पेटीकोट सरकार <clears throat> 1560 से लेकर 1564 ईस्वी के दौरान अकबर किस स्त्री के प्रभाव में रहा था? तो उस स्त्री का नाम बताना है। तो उस स्त्री का नाम था महम अनंगा। कौन सा? महम अनंगा। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, महम अनंगा नाम की स्त्री थी जिसके जाल में फंस गया था कौन? अकबर। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, महम महम अनंगा, ठीक है। तो इसी को पेटीकोट सरकार के नाम से जाना जाता है। अगले बात करते हैं चौदह फरवरी, मैंने कहा था ना चौदह फरवरी चौदह वर्ष की उम्र होगी, चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन की बात है, क्योंकि पंद्रह सौ छप्पन में कौन कौन मर जाता है? पंद्रह सौ छप्पन में कौन मर जाता है? आपको कहे इसके पिता हुमायूं। अकबर का जो पिता होता है वो होता है हुमायूं। कौन? हुमायूं। हुमायूं की मृत्यु हो जाती है पंद्रह छप्पन में, और पंद्रह सौ छप्पन में ही चौदह फरवरी चौदह वर्ष का और पंद्रह सौ छप्पन में गद्दी पर बैठेगा कौन? अकबर। तो बात करते हैं चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन को चौदह वर्ष की आयु में अकबर का राज्याभिषेक किस स्थान पर संपन्न हुआ था? तो वह हुआ था कालानौर में। कहाँ पर? कालानौर में इसका राज्याभिषेक होता है, अमरकोट में इसका जन्म होता है। अगली बात करते हैं, अकबर ने सर्वप्रथम किस राजपूत राज्य के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया था? <clears throat> तो अकबर ने सर्वप्रथम किस राजपूत राज्य के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे? तो वह था आमेर का। कहाँ का? आमेर का राजा हुआ करता था, उसके साथ इसने वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। अगली बात करते हैं, किस संत के आशीर्वाद से अकबर के पुत्र जहांगीर का जन्म हुआ था और उसी के नाम से जहांगीर ने अपने पिता, अपने बेटे का नाम भी रखा था। तो वह कौन था? सलीम चिश्ती। तो इसे पूरा कहेंगे शेख सलीम चिश्ती। कौन था? शेख सलीम चिश्ती। यहाँ पर बिल्कुल सही आ जाएगा। ठीक है, अगली बात करते हैं, यहाँ रखा है आगरा से हटाकर अकबर ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो आगरा से हटाकर अपनी राजधानी इसने फतेहपुर सीकरी बनाई थी। कहाँ बनाई थी? फतेहपुर सीकरी बनाई थी। और फतेहपुर सीकरी में इसने बहुत सारे, अब बात करते हैं, वास्तुकला का निर्माण भी किया। तो आगरा से हटाकर अकबर ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? फतेहपुर सीकरी बनाई। अगले बात करते हैं, पानीपत का द्वितीय युद्ध किसके मध्य लड़ा गया था? तो पानीपत का द्वितीय युद्ध 1556 में आपको देखने को मिलेगा बाबर और अकबर और हेमू के बीच। कौन? अकबर और हेमू के बीच। ठीक है ना। तो आंसर क्या रहेगा? अकबर और हेमू यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, जो होगा 1556 में, छब्बीस छप्पन, पंद्रह सौ छप्पन आपको देखने मिलेगा। तीन युद्ध होते हैं, एक होता है छब्बीस पंद्रह सौ छब्बीस, एक होता है पंद्रह सौ छप्पन और एक होता है सत्रह सौ इकसठ, सत्रह सौ इकसठ। तो ये तीनों युद्ध आपको पानीपत के याद रखना है। ठीक है, तो पानीपत का द्वितीय युद्ध किसके मध्य लड़ा गया था? पंद्रह सौ छप्पन में अकबर और हेमू के बीच। अगली बात करते हैं, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? पानीपत का जो द्वितीय युद्ध था वो कब हुआ था? तो आपको पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत का सेकंड युद्ध में देखने को मिल जाता है। अगली बात करेंगे, पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में अकबर ने चित्तौड़ का फतेहनामा जारी किया था। जो फतेहनामा, चित्तौड़ का एक फतेहनामा जारी किया था अकबर ने, कब किया था? पंद्रह सौ अड़सठ में। निम्न में से किस फारसी ग्रंथ में फतेहनामा का पूरा उदाहरण दे रखा है, तो वह कौन सा है, ये बताना है। तो यह दिया है मुनसात ए नमकीन में। किसमें? मुनसात ए नमकीन में चित्तौड़ का फतेहनामा दे रखा है अकबर का। ठीक है, तो ये बात आपको थोड़ी सी याद रखना, ये थोड़ा सा डीपली क्वेश्चन है, यहाँ पर पूछा गया है। अगली बात करते हैं, यहाँ पर देखिएगा <clears throat> Haldi Ghati का युद्ध कब लड़ा गया था? तो हल्दी घाटी का युद्ध अकबर के बीच हुआ था। हल्दी सच में चढ़ जाती है? हाँ जी, सच में चढ़ जाती है हाथों पर। तो पंद्रह सौ छिहत्तर इस प्रकार से आप इसको याद करेंगे। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा था? ये पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर और राणा के बीच देखने को मिल जाता है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अगली बात करेंगे, किस विजय के उपरांत अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था? तो बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था गुजरात विजय की उपलक्ष्य में। तो आंसर क्या रहेगा? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने स्टार लगा लो उतने कम है। ये इतनी बार क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अगर बीए की बात करते हैं तो बीए में तो पूछा ही जाएगा, और बात करते हैं कंपटीशन एग्जाम, हाल ही के एग्जाम उठाकर देखो, ये क्वेश्चन ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें नहीं पूछा गया है। तो किस विजय के उपरांत अकबर ने फतेहपुर सीकरी को बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था? तो ये करवाया था गुजरात विजय की उपलक्ष्य।
अगली बात कर लेते हैं, किस दक्षिण राज्य ने अकबर को, अकबर की अधीनता स्वीकार की? किस दक्षिण राज्य ने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी? यह की थी खानदेश ने। किसने? खानदेश ने अधीनता स्वीकार कर ली थी। अगली बात करते हैं, मुगल काल में मनसबदारी प्रथा किसने प्रारंभ की? मुगल काल में मनसबदारी प्रथा अकबर ने प्रारंभ की थी। अगले बढ़ते हैं, यहाँ देखेंगे अकबर ने दाग प्रथा कब प्रारंभ की थी? दाग अच्छे हैं, है ना, दाग अच्छे हैं, बताओ भाई कब प्रारंभ की थी? तो ये की थी तिहत्तर में, पंद्रह सौ तिहत्तर में अकबर ने दाग प्रथा प्रारंभ की थी। ठीक है, अकबर ने दाग प्रथा कब प्रारंभ की थी? पंद्रह सौ तिहत्तर में। अगले बात करते हैं, अकबर ने दास प्रथा कब समाप्त की? अकबर ने दास प्रथा कब समाप्त? अकबर ने दास प्रथा पंद्रह सौ बासठ में समाप्त की थी। इतनी बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगले बात करते हैं, दीन ए इलाही का प्रवर्तक किसे माना जाता है? दीन ए इलाही जो धर्म है वो किसने चलाया था? अपने आप को किस खुद किसको खुद को खुदा का पैगंबर किसने कहा था? तो वह कहा था अकबर ने कि मैं खुदा का पैगंबर हूँ। तो दीन ए इलाही धर्म किसने आया था? अकबर ने चलाया था। दीन ए इलाही धर्म विविध बात करते हैं, विधिवत घोषणा कब की गई थी? तो दीन ए इलाही धर्म कब से चरम सीमा पर पहुंच चुका था? बात करते हैं, घोषणा कर दी गई थी कि दीन धर्म आप, आप लोग अपना सकते हो। तो ये अपनाया गया था पंद्रह सौ बयासी में। सबसे पहले अपनाया था बीरबल ने। किसने? बीरबल ने सबसे पहले इसको अपनाया था, ये बात आपको ध्यान। अगले बात करते हैं, दीन ए इलाही क्या था? दीन ए इलाही क्या था? अब थोड़ा सा इसको पढ़ के दिखाते हैं, ठीक है, पढ़ के देखते हैं। अकबर द्वारा चलाया गया नवीन धर्म था, धार्मिक मामलों का मंत्रालय था, निर्धनों की मदद के लिए खोला गया विभाग था, इस्लाम धर्म की शिक्षा के लिए खोला गया विभाग था। बताओ भाई, तो ये हो जाएगा अकबर के द्वारा चलाया गया एक नवीन धर्म था। ठीक है, अगली बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दीन ए इलाही की स्थापना का उद्देश्य था, क्या उद्देश्य था? इस्लाम की सेवा करना, अन्य दूसरे धर्मों को समाप्त करना, धार्मिक जगत में अपनी महत्व स्थापित करना, धार्मिक समन्वय और सहिष्णुता को स्थापित करना। मतलब ये जो बात करते हैं हिंदू मुस्लिम है, इसको समाप्त करना था, दीन ए इलाही का एक मकसद था, ये उद्देश्य था। अगली बात करते हैं, अकबर ने इबादत खाना कहाँ स्थापित किया था? तो अकबर ने इबादत खाना जो था वो सिकंदराबाद में, नहीं सॉरी, फतेहपुर सीकरी राजधानी थी, फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी में स्थापित किया था। अकबर ने इबादत खाना कहाँ स्थापित किया था? तो फतेहपुर सीकरी में, ये दे रखा है। ठीक है, अगली बात करते हैं, यहाँ देखेंगे सुलहकुल नीति थी। सुलहकुल नीति किसने अपनाई थी, किसने चलाई थी सुलहकुल नीति? तो ये अकबर ने ही चलाई थी सुलहकुल नीति। अगली बात करते हैं, किस मुस्लिम इतिहासकार ने अकबर की धार्मिक नीति की कूट आलोचना की है? ये किसने की है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
किस मुगल इतिहासकार ने अकबर की धार्मिक नीति की कूट आलोचना की है? तो ये की है अब्दुल कादिर बदायूनी ने। किसने? अब्दुल कादिर बदायूनी ने इसकी कूट आलोचना की है। अगली बात कर लेते हैं, निम्नलिखित में से किस बादशाह ने तीर्थ यात्रा पर कर मुफ्त कर दिया था, जिसे हम कहते हैं जजिया कर, जो किया था पंद्रह सौ पंद्रह सौ चौंसठ में, ठीक है, पंद्रह सौ चौंसठ में आपको देखने को मिलेगा जजिया कर समाप्त करता है। तो वह कौन करता है? अकबर समाप्त कर देता है। निम्नलिखित में से किस बादशाह ने तीर्थ यात्रा पर तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया था? तो वह किया था अकबर ने। कब? पंद्रह सौ चौंसठ में। अब नीचे दे रखा है अकबर ने जजिया या फिर धार्मिक कर कब समाप्त किया था? तो ये किया था पंद्रह सौ चौंसठ में, ठीक है। छोड़ चलो फिर ले लेंगे, छोड़ो चलो, है ना, हिंदुओं से छोड़ो चलो कर फिर ले लेंगे, ठीक है, ऐसे समझ लो इसको, ट्रिक को याद कर लो। अगली बात करते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय निम्नलिखित में से कौन सा, कौन भारत में शासन कर रहा था? तो आप सबको पता है पंद्रह सौ छह में, सॉरी सोलह सौ पाँच होगा, सोलह सौ पाँच होगा, सोलह सौ पाँच, सोलह सौ पाँच होगा ना, वन मिनट रुकना अभी, सोलह सौ अकबर, अकबर की मृत्यु कब होती है, इसको वन मिनट रुको, ठीक है ना। तो बात करते हैं, ठीक है, ठीक लगा रहे थे अपने लोग। तो बात करते हैं 1605 में, ठीक है, 1605 में क्या होती है, अकबर की मृत्यु हो जाती है, बात आपको ध्यान रखना है। अगली बात करते हैं, ईस्ट इंडिया कंप-, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय निम्नलिखित में से कौन भारत में शासन कर रहा था? तो आपको ध्यान रखना है, देखो बात करते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब होती है, 1600 में, और अकबर की मृत्यु कब हुई थी, 1605 में। तो उस समय शासनकाल किसका होगा, आपको अकबर का होगा। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा, अकबर हो जाएगा। अगली बात करते हैं, अकबर की मृत्यु कब हुई थी? तो आपको हो गया 1605 में अकबर की मृत्यु हो जाती है, अभी हमने देखा था, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाएगा अकबर का बेटा जहांगीर, ठीक है, सलीम कहते हैं। तो बात करते हैं जहांगीर का वास्तविक नाम क्या था? तो जहांगीर का वास्तविक नाम सलीम हुआ करता था। अगले देखेंगे, बात करते हैं यहाँ पर निम्न में से कौन शाहजहां की पुत्री थी? तो शाहजहां की पुत्री कौन थी ये आपको यहाँ पर बताना है। देखो बात करते हैं रोशन आरा और गोहन आरा और रोशन आरा, आलम आरा, गोहन आरा, तीन पुत्रियां हुआ करती थी शाहजहां की। तो तीनों के बारे में याद रखना। तो यहाँ पर तो एक ही दे रखी है, चांद बीबी भी नहीं थी, और बात करते हैं जैवन आरा भी नहीं थी, और लाडली बेगम भी नहीं थी, रोशन आरा थी। तीन बेटियां थीं, रोशन आरा, जहां आरा और गोहन आरा। तीनों बेटियों के नाम आपको याद होने चाहिए, ठीक है। तो रोशन आरा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। शाहजहां के किस पुत्र ने बंगाल में स्वयं को हिंदुस्तान का बादशाह घोषित किया? शाहजहां के किस पुत्र ने बंगाल में स्वयं को हिंदुस्तान का बादशाह किसे घोषित, किसने घोषित किया था अपने आप को? वह किया था सूजा ने। किसने? सूजा ने। शाहजहां के चार बेटे हुआ करते थे, दारा था और सूजा था, दारा शिकोह, सूजा, मुराद और औरंगजेब। तो यहाँ पर सूजा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बंगाल में अपने आप को बादशाह घोषित कर दिया था सूजा ने। अगले बात करते हैं, शाहजहां के शासनकाल में ही उसके चारों पुत्रों में गद्दी प्राप्त करने के लिए भीषण संघर्ष हुआ। ये संघर्ष कब हुआ था? तो शाहजहां के चारों बेटों में भीषण संघर्ष हुआ था सोलह सौ सत्तावन में। सब सोलह सौ सत्तावन में हुआ था ये, ठीक है। इसे धनपत का युद्ध भी कहते हैं। अगले बात करते हैं, ये देखा है तुम्हारा शाहजहां के पुत्रों के मध्य उत्तराधिकार के युद्ध में कौन सा कारण उत्तरदायी नहीं था? तो कौन सा कारण उत्तरदायी नहीं था ये बताना है। उत्तराधिकारियों के लिए मुगलों में संघर्ष की परंपरा ये तो पहले चली आ रही थी, ये तो उत्तरदायी था। औरंगजेब के इस्लाम विरोधी कार्य की नीति, ये बिल्कुल गलत है भाई। औरंगजेब की इस्लाम नीति अभी कहाँ से आ गई, अभी तो युद्ध हो रहा है, ठीक है, ये बिल्कुल गलत है, यही हमारा आंसर हो जाएगा सही। शाहजहां द्वारा दारा को उत्तराधिकारी बनाने के प्रयास, हाँ जी, शाहजहां ने दारा की घोषणा कर दी थी कि दिल्ली का शासक दारा शिकोह बनेगा। शाहजहां की पारिवारिक फूट, ये तो कारण तो भाई था ही, क्योंकि सभी लोग क्या करते थे, एक दूसरे से द्वेष करते थे। अगले बात करते हैं, दारा और औरंगजेब के मध्य धर्मत का युद्ध कब लड़ा गया था? तो सत्तावन अट्ठावन में लड़ा गया था, तो अट्ठावन आपको यहाँ पर आंसर हो जाए। तो दारा और औरंगजेब के मध्य धर्मत का युद्ध लड़ा गया था सोलह सौ अट्ठावन में। कब? सोलह सौ अट्ठावन में। अब बात करते हैं औरंगजेब के बारे में। तो औरंगजेब गद्दी पर कब बैठा? तो अभी हमने देखा था सोलह सौ अट्ठावन में युद्ध हुआ, तो सोलह सौ अट्ठावन में ही गद्दी पर बैठ जाएगा धर्मत के युद्ध के बारे में। उसके बाद यहाँ पर दारा मारा जाता है और गद्दी पर औरंगजेब बैठ जाता है सोलह सौ अट्ठावन धर्मत। अगली बात करते हैं, किस युद्ध में औरंगजेब ने अंतिम रूप से दारा शिकोह को हरा दिया था? तो अंतिम रूप से हरा दिया था देवराय के युद्ध में। किसमें? दा से दारा शिकोह, दा से देवराय। तो देवराय के युद्ध में औरंगजेब ने इनको हरा दिया था। अगली बात करते हैं, शिवाजी का दमन करने के लिए औरंगजेब ने सर्वप्रथम किसे भेजा? शिवाजी का दमन करने के लिए औरंगजेब ने सर्वप्रथम किसे भेजा था? तो औरंगजेब का एक बात करते हैं मामा हुआ करता था जिसका नाम था शाइस्ता खां। तो शाइस्ता खां को भेजा था और शिवाजी का दमन करने के लिए। अगली बात करते हैं, यह देखा है किस सिख गुरु का वध औरंगजेब ने करवाया था? तो औरंगजेब ने किस सिख गुरु का वध करवाया था? तो औरंगजेब ने तेग बहादुर जी का वध करवाया था, जो नब्बे नंबर के गुरु हमें देखने को मिल जाते हैं सिखों के, ठीक है।
अगली बात कर लेते हैं, यहाँ दे रखा है अकाल तख्त की स्थापना किसने की? तो अकाल तख्त की जो स्थापना की थी वो की थी हरगोबिंद सिंह ने। किसने? हरगोबिंद सिंह ने, जो छठे नंबर के आपके देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो अकाल तख्त की स्थापना किसने की थी? हरगोबिंद ने की थी, ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना। बात करते हैं रामदास की, बात करते हैं रामदास पहले नंबर के हो जाएंगे गुरु नानक, दूसरे नंबर के हो जाएंगे, दूसरे नंबर के तुम्हारे कौन हो गए? आ, बात करते हैं गुरु अंगद हो गए, तीसरे नंबर के अमरदास हो गए, और चौथे नंबर के रामदास हो गए, और पांचवें नंबर के अर्जुन सिंह, छठे नंबर के हरगोबिंद, ठीक है। अगली बात करते हैं खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? खालसा पंथ की स्थापना की थी गुरु गोविंद सिंह ने। तो खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने की थी। गुरु नानक कौन से नंबर के हैं? फर्स्ट नंबर के हैं। तेग बहादुर नवे नंबर के हैं, हरगोबिंद छठे नंबर के हैं और गुरु गोविंद सिंह दसवें नंबर के हैं। दसी, दसी हमारे सिख गुरु में गुरु रहे हैं, ये भी बात आपको ध्यान रखना है। नंबर वाइज भी आपको ध्यान रखना है, पूछ सकता है। अगले बात करते हैं किस वर्ष जजिया पुनः लगाया गया था अथवा औरंगजेब ने हिंदुओं पर जजिया कर कब लगाया था? तो औरंगजेब ने हिंदुओं पर पुनः स्टार्ट कर दिया था, ये कब किया था ये बताना है। आएंगे सभी लोग। तो औरंगजेब ने स्टार्ट किया था सोलह सौ उनासी में। सोलह सौ उनासी में औरंगजेब ने पुनः जजिया कर को स्टार्ट कर दिया था, जो अकबर ने पंद्रह सौ चौंसठ में बंद किया था, इसने सोलह सौ उनहत्तर में दोबारा स्टार्ट किया। अगले बात करते हैं निम्न में से किस शासक को सात्विक प्रवृत्ति का माना जाता है? निम्न में से किस शासक को सात्विक प्रवृत्ति का माना जाता है? तो वह माना जाता है औरंगजेब। रंग कितने होते हैं? रंग सात होते हैं, तो ऐसे इसको याद कर लो। मुगल काल के किस बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है अथवा किस जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? तो रंग कैसा होता है? पीला, आप याद कर लोगे औरंगजेब इसके लिए। अगले बात करते हैं औरंगजेब कौन सा बाग यंत्र बजाने में प्रवीण था? तो औरंगजेब हो गया, समुद्रगुप्त हो गया, ये दोनों की दोनों बीड़ा बजाने में बहुत ही प्रसिद्ध थे। अगले बात करते हैं औरंगजेब की मृत्यु हुई थी। औरंगजेब की मृत्यु कब हो गई थी? उसके बाद जो मुगल साम्राज्य था वो एक प्रकार से इसकी नींव हिल गई थी। तो औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? सत्रह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। अब आ जाएंगे छत्रपति शिवाजी के बारे में बात कर लेते हैं। तो शिवाजी का जन्म कब हुआ था? अब मैंने कहा था सासे शिवाजी सासे सत्ताईस, तो सोलह सौ सत्ताईस में, और सासे शिवनेर के दुर्ग में, कहाँ पर? सासे शिवनेर के दुर्ग में। तो शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? सोलह सौ सत्ताईस में शिवनेर के दुर्ग में। इतनी बात आपको यहाँ पर। अगले बात करते हैं शिवाजी किस दुर्ग में पैदा हुए थे? तो शिवनेर के दुर्ग में पैदा हुए थे। अगला क्वेश्चन है शिवाजी की माता का नाम क्या था? शिवाजी की माता का नाम जीजाबाई था।
ठीक है, शिवाजी की माता का नाम जीजाबाई। और शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु का नाम क्या था? आध्यात्मिक, जिन्हें पढ़ाया था, पढ़ाया किसने था? रामदास ने। और शस्त्र वगैरह सिखाया किसने था? कोणदेव, जिनके दादा थे। अगर सशस्त्र विद्या की शिक्षा ली थी वो किस ली थी? कोणदेव से। और आध्यात्मिक शिक्षा की ली थी रामदास से। दोनों में क्वेश्चन बनता है अलग अलग, कंफ्यूज मत होना। अगली बात करते हैं, शिवाजी और मुगलों के मध्य प्रथम संघर्ष कब हुआ था? तो शिवाजी और मुगलों के मध्य प्रथम संघर्ष कब हुआ था ये बताना। शिवाजी और मुगलों के मध्य प्रथम संघर्ष कब हुआ था? तो ये हुआ था कब? सोलह सौ अट्ठावन में। कब हुआ था? सोलह सौ अट्ठावन में। अगली बात करेंगे, पुरंदर की संधि कब हुई थी? पुरंदर की संधि कब हुई थी? तो पुरंदर की संधि होती है सोलह सौ पैंसठ में। कब होती है पुरंदर की संधि? किसके बीच होती है? मुगलों और शिवाजी के बीच होती है सोलह सौ पैंसठ में। अगली बात करते हैं, शिवाजी ने सूरत की प्रसिद्ध लूट कब की थी? सूरत को कब लूटा था? तो ये लूटा था सात से सूरत सात से सत्तर, सोलह सौ सत्तर में। शिवाजी ने सूरत को प्रसिद्ध लूट कब की थी? सोलह सौ सत्तर में। अगली बात करते हैं, शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था, कब हुआ था? शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था तुम्हारा सोलह सौ चौहत्तर में। कब हुआ था? सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था रायगढ़ के किले में। कहाँ पर? रायगढ़ के किले में शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था सोलह सौ चौहत्तर। अगली बात करते हैं, शिवाजी का शिवाजी का साम्राज्य कितने प्रांतों में विभाजित था? तो शिवाजी का साम्राज्य जो था वो पांच प्रांतों में विभक्त है। कितने? पांच प्रांतों में विभक्त देखने को मिल जाता है। अगली बात करेंगे, शिवाजी के मंत्रिमंडल को किस नाम से जाना जाता है? शिवाजी के मंत्रिमंडल में अष्टप्रधान हुआ करते थे, तो इसको अष्टप्रधान के नाम से जाना जाता है। शिवाजी की मृत्यु कब हो गई थी? तो शिवाजी की मृत्यु हो जाती है तुम्हारी सोलह सौ अस्सी में। ठीक है, शिवाजी की मृत्यु कब हो जाती है? सोलह सौ अस्सी में हो जाती है। अब बात करते हैं मुगल काल में स्थापत्य एवं चित्रकला के विकास के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। ठीक है, तो हुमायूं का मकबरा कहाँ पर स्थित है? हुमायूं का मकबरा दीन पन्ना भवन दिल्ली में आपको देखने को मिल जाएगा। ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया था अथवा ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण किस शासक के द्वारा किया गया था? तो वह था शेर शाह सूरी निर्माण करवाया। अगले बात करते हैं, शेर शाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो शेर शाह का मकबरा सासाराम बिहार में स्थित है। कहाँ पर? सासाराम बिहार में स्थित। अगली बात करते हैं, अकबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? अकबर का मकबरा होगा फतेहपुर सीकरी में। ठीक है, अगली बात करते हैं, जहांगीर का मकबरा कहाँ स्थित है अथवा जहांगीर की समाधि कहाँ पर है? जहांगीर जहां गिरे कहाँ पर लगे? लोहे पर, वहीं पर मर गए, तो लोहे की ही समाधि बना दी, ऐसे इसको याद कर सकते हो। तो जहांगीर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? जहांगीर की समाधि कहाँ पर है? लाहौर में है। अगले बात करेंगे, पूर्ण संगमरमर से बनी हुई मुगल कालीन इमारत कौन सी? पहली मुगल कालीन इमारत।
पूर्ण संगमरमर से बनी पहली मुगलकालीन इमारत कौन सी थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डीपली क्वेश्चन है भाई। तो बात करते हैं एतमादुद्दौला का मकबरा जो है, ठीक है, वो पूर्ण संगमरमर से बनी पहली मुगलकालीन इमारत देखने को मिल जाती है। अगले बात करते हैं एतमादुद्दौला का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में स्थित है। कहाँ पर? आगरा में स्थित है। अगले बढ़ते हैं, कौन सा मुगल बादशाह चित्रकला का महान पारखी था? कौन सा मुगल बादशाह चित्रकला का महान पारखी था? तो चित्रकला किसके शासनकाल में, चित्रकला का स्वर्णिम किस शासनकाल को कहते हैं? जहांगीर के शासनकाल को चित्रकला का। अगर वास्तुकला का पूछ ले किससे, वास्तुकला का पूछ ले तो वास्तुकला का स्वर्ण किसे कहते हैं? शाहजहां के शासनकाल के लिए। अगले बात करते हैं, जहांगीर के शासनकाल का चित्रकार था, जहांगीर के शासनकाल का चित्रकार कौन था? बात करते हैं बिशनदास, मनोहर, गोवर्धन, ये तीनों की तीनों जहांगीर के शासनकाल के चित्रकार हो जाते हैं। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी। बात करते हैं अबुल हसन किस शासक का प्रसिद्ध दरबारी चित्रकार था? तो चित्रकार तो देखो चित्रकारी फेमस किसमें है? जहांगीर में। तो ये आंख मीच कर आप लगा सकते हो, मगर याद क्या करना है, शाहजहां के शासनकाल में अब्दुल हसन, ठीक है, अबुल हसन, ये आप आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगले बात करते हैं ताजमहल किस मुगल शासक द्वारा बनवाया गया था? तो ताजमहल सबको पता है शाहजहां के द्वारा ताजमहल को बनवाया गया था। किस विश्व प्रसिद्ध इमारत का निर्माण शाहजहां ने करवाया था? तो विश्व प्रसिद्ध कौन है? ताजमहल है, जिसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। अगले मयूर सिंहासन का निर्माण किसने करवाया था? तो मयूर सिंहासन का निर्माण किसने करवाया था? तो ये भी शाहजहां ने मयूर सिंहासन का निर्माण करवाया, जिसके अंतर्गत कोहिनूर हीरा भी इस पे लगा हुआ था। बात करते हैं दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया? तो दिल्ली का ला, दो लाल किले हैं, एक है आगरा का लाल किला, एक है दिल्ली का लाल किला। आगरा का लाल किला बनवाया था किसने? अकबर ने। और दिल्ली का लाल किला बनवाया था शाहजहां ने। तो ये बात आपको यहाँ पर थोड़ी सी ध्यान, और शाहजहां होगा, जहांगीर लगा रहा हूँ मैं भी, कहाँ होगा? शाहजहां ने, ठीक है, इतनी बात आपको ध्यान रखना है। अगले बात करते हैं बदायूं गेट कहाँ स्थित है? बदायूं गेट कहाँ स्थित है? बदायूं गेट कहाँ पर है? दिल्ली में स्थित है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अगले बात करते हैं ताजमहल कहाँ स्थित है? ताजमहल सबको पता है भी आगरा में स्थित है, बताने की जरूरत नहीं है। शाहजहां का शासनकाल स्वर्ण युग कहा जाता है। शाहजहां के शासनकाल जो है स्वर्ण युग कहा जाता है। किसका स्वर्ण युग कहा जाता है? सैनिक उपलब्धियों का, धार्मिक आर्थिक समृद्धि का, साहित्य का, या फिर भवन निर्माण का। भवन निर्माण मतलब वास्तुकार का। बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, भवन निर्माण काल के विकास का स्वर्ण युग कहा जाता है शाहजहां के शासनकाल के लिए। बात करते हैं जहांगीर के काल का सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? जहांगीर के काल का सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? तो अभी हमने देखा था अबुल हसन जो था वो सबसे प्रसिद्ध चित्रकार देखने को मिलेगा जहांगीर शासनकाल का। अगले बात करते हैं किस मुगल बादशाह को मुगल चित्रकला शैली के अंतिम संरक्षक के रूप में जाना जाता है? किस मुगल शाहजहां को मुगल चित्रकला शैली के अंतिम संरक्षक के रूप में जाना जाता है, वह कौन है?
इस मुगल शाहजहां को मुगल चित्रकला शैली के अंतिम संरक्षक के रूप में जाना जाता है, तो वह मिलेगा शाहजहां। वह क्या मिलेगा? शाहजहां, क्योंकि अंतिम की बात कर रहा है तो शाहजहां ही होगा, क्योंकि शाहजहां के बाद औरंगजेब आ जाएगा तो फिर तो भैया जी यहाँ पर कुछ ऐसा कुछ है ही नहीं। तो निम्नलिखित में से किस शैली का प्रभाव मुगल चित्रकला पर नहीं पड़ा? फारसी, चीनी और भारतीय, इन सभी का पड़ा था, मगर बात करते हैं बैट्रियाई, इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा था। अब भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन के बारे में बात कर लेते हैं। तो कबीर दास के गुरु का नाम क्या था? वेरी इंपॉर्टेंट है, इनके गुरु का नाम रामदास था। अगला है कबीर दास किस धर्म किस मार्ग के संत थे? तो ये थे निर्गुण भक्ति धारा के कवि देखने को मिल जाते हैं। अगले बात सदुकड़ी भाषा थी, निर्गुण भक्ति धारा के कवि थे। गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ था? तो गुरु नानक देव का जन्म हुआ था तलवंडी लाहौर में। कहाँ पर? तलबंडी, तलबंडी कहाँ पर हुआ था? लाहौर में आपको देखने को मिलेगा। और तलवंडी लाहौर में कब हुआ था ये बताना है। तो ये हुआ था चौदह सौ उनहत्तर में। कब हुआ था? चौदह सौ उनहत्तर में गुरु नानक देव का जन्म होता है तलवंडी लाहौर में। और मृत्यु कहाँ होती है आपको पता ही है, जो अभी कॉरिडोर खोला गया है, ठीक है, ये आपको पता ही होगा। अगली बात कर लेते हैं, यहाँ रखा है भक्ति आंदोलन के संतों ने अपने विचारों का प्रचार प्रसार किस भाषा में किया? तो भक्ति आंदोलन के संतों ने अपने विचारों का आचार प्रसार किस भाषा में किया? तो भक्ति आंदोलन वाले जो थे उन्होंने सामान्य बोलचाल में प्रसार किया था, ठीक है। अगली बात करते हैं, सूफी संत के संस्थापक कौन थे? सूफी संत के संस्थापक कौन थे? तो सूफी संत के संस्थापक थे हुसैन बिन मंसूर। कौन थे? हुसैन बिन मंसूर सूफी मत के संस्थापक थे, ये बात आपको ध्यान रखना। शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो आपको पता है बदायूं में हुआ था, तेरह सौ छत्तीस में, सॉरी तेरह सौ छत्तीस में हुआ था। कहाँ हुआ था? बदायूं में हुआ था। शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्म कहाँ हुआ था? बदायूं, बारह सौ छत्तीस। अगले बात करते हैं, वह सूफी संप्रदाय जिसने जिससे निजामुद्दीन औलिया का संबंध, वह सूफी संप्रदाय जिससे निजामुद्दीन औलिया का संबंध था, तो वह था चिश्ती संप्रदाय का था। चिश्ती संप्रदाय आपको देखने को मिलेगा। अगले बात करते हैं, इस सूफी संत ने कहा है दिल्ली अभी दूर है, तो दिल्ली अभी दूर है किसने कहा था? तो ये कहा था निजामुद्दीन औलिया ने। किसने किसने कहा था कि दिल्ली अभी दूर है? तो ये कहा था निजामुद्दीन औलिया ने। अगली बात करते हैं, निम्न में से कौन सोहरावर्दी सिलसिले के सूफी थे? तो सोहरावर्दी सिलसिले के सूफी कौन थे? ये थे शेख बहाउद्दीन। कौन थे? शेख बहाउद्दीन। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना। अगले बात करते हैं, किस धर्म में सूफी मत का विकास हुआ? तो किस धर्म में सूफी मत, सूफी कौन थे? मुस्लिम थे, तो ये मुस्लिम धर्म में इनका विकास हुआ भाई। अगली बात करते हैं, सूफी संत विश्वास करते थे, किस पर विश्वास करते थे?
ईश्वर के अवतार पर, बहु बहुदेव बहुदेववाद पर, या फिर एक ईश्वर में? तो भैया एक ईश्वर में विश्वास करते थे सूफी संत। कुछ बच गया था जहांगीर वाला, ठीक है, पेच वहाँ पर नहीं आए थे किसी कारणवश, तो अब स्टार्ट करते हैं यहाँ पर, तो इनको भी पढ़ ही लें, ठीक है, बहुत ज़रूरी है भाई कि छोड़ना कहीं नहीं है। तो बात करते हैं जहांगीर गद्दी पर कब बैठा था, तो ये थोड़ा सा रुकना भाई, ठीक है, थोड़ा सा रुकना, अब देखेंगे। तो बात करते हैं जहांगीर गद्दी पर कब बैठा था। जहांगीर जो था वो गद्दी पर कब बैठा था ये बताना है आपके लिए। जहांगीर गद्दी पर कब बैठा तो आपको सोलह सौ सात में जहांगीर क्या बैठता है, गद्दी पर बैठता है, ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगली बात करते हैं जहांगीर की बेगम नूर जहां का वास्तविक नाम क्या था। जहांगीर की बेगम नूर जहां का क्या नाम था ये बताना। सॉरी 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 सॉरी, यहाँ पर थोड़ी सी गलती हो गई है ना, थोड़ी सी यहाँ पर गलती हो गई भाई। सोलह सौ सात नहीं होगा, सोलह सौ पाँच होगा, क्योंकि जहांगीर कौन है भाई, सलीम ही तो है। कौन है? सलीम ही तो है। और सलीम कब बैठेगा? जब भाई अकबर की मृत्यु होगी। अकबर की मृत्यु कब हुई थी? सोलह सौ पाँच में। तो सोलह सौ पाँच में गद्दी पर कौन बैठेगा? जहांगीर, ठीक है, आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ। तो जहांगीर की बेगम नूर जहां का वास्तविक नाम क्या था? तो नूर, देखो नूर में आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा कि नूर बड़ों की मात्रा मिल रही है, तो बाकी देखो बड़ों की मात्रा कहाँ पर है, तो आपको मेहरू निशा में है, तो मेहरू निशा बिल्कुल सही आ जाएगा। देखो रा के ऊपर बड़ों की मात्रा इस प्रकार से दिख रही है। तो जहांगीर की बेगम नूर जहां का वास्तविक नाम क्या था? मेहरू निशा था। कौन था? मेहरू निशा आपको देखने को मिल जाता है। अगले बात करते हैं नूर जहां के पिता का क्या नाम था। नूर जहां के पिता का नाम क्या था? तो आपको नूर जहां के पिता का नाम नूर गया। तो गया कहाँ पर है? गयास बेग में, मिर्जा गयास बेग। कहाँ हो जाएगा? मिर्जा गयास बेग। अगले बात करते हैं जहांगीर के राज्यारोहण के तुरंत पश्चात सर्वप्रथम किस शहजादे ने विद्रोह किया था? तो जहांगीर के एक साल के बाद, जस्ट एक साल के बाद जहांगीर का एक भाई हुआ करता था जिसका नाम था खुर्रम, सॉरी खुसरो। खुसरो ने विद्रोह कर दिया था। तो जहांगीर के राज्यारोहण के तुरंत पश्चात सर्वप्रथम किस शहजादे ने विद्रोह किया था? तो वह था खुसरो ने विद्रोह कर दिया था। और खुसरो को अर्जुन देव ने चढ़ाया था। अर्जुन देव का कह सकते हैं शिष्य था ये खुसरो। तो बात करते हैं खुसरो का विद्रोह हुआ कब हुआ था? एक वर्ष के बाद। कब हुआ था? तो आपको सोलह सौ छह में खुसरो का विद्रोह देखने को मिल जाता है, ठीक है। अगली बात करते हैं नूर जहां गुट का सदस्य नहीं था। तो नूर जहां गुट में कौन नहीं था? देखो मिर्जा गयास बेग उसके बाप थे। बात करते हैं खुर्रम था, शाहजहां कहेंगे, और बात करेंगे असमत बेगम भी थी जो उसकी माँ थी, और बात करते हैं खान जहां लोदी, ये नहीं था, बाकी ये तीनों की तीनों थे। अगली बात करते हैं किस शासन ने बाहर अध्यादेश जारी किए थे? बारह, सॉरी बारह अध्यादेश जारी किए थे। इसके बारे में पहले पढ़ चुके हैं। तो जहांगीर ने बारह अध्यादेश जारी किए थे। किस शासक के द्वारा न्याय की जंजीर लगवाई गई थी? तो न्याय की जंजीर भी जहांगीर के द्वारा ही लगवाई गई थी। अगले बढ़ते हैं, जहांगीर के शासनकाल में मुगल व मेवाड़ के मध्य संधि कब हुई थी? जहांगीर के शासनकाल में मुगलों व मेवाड़ों के मध्य संधि कब हुई थी? तो ये हुई थी 1615 में। कब हुई थी भाई? 1615 में जहांगीर मुगलों और मेवाड़ों के बीच संधि हुई थी जहांगीर के शासनकाल। अगले बात करते हैं सिखों के किस गुरु का वध जहांगीर ने किया था? तो बात करते हैं यही जो खुसरो है इसको चढ़ाया था किसने? अर्जुन देव ने। अर्जुन, आ, बात करते हैं गुरु अर्जुन सिंह जो पांचवें नंबर के हैं, तो इनको फिर इनको मार दिया था जहांगीर के द्वारा, सूली पर चढ़ा दिया गया था। अगली बात कर लेते हैं, यहाँ देखा है किस मनसदार ने जहांगीर को 100 दिनों तक अपने नियंत्रण में रखा था? तो जहांगीर का एक बहुत प्रसिद्ध सेनापति हुआ करता था जिसका नाम था महाबत खां। तो महाबत खां ने 100 दिनों तक अपने नियंत्रण में रखा था तो जहांगीर के लिए। अगली बात करते हैं जहांगीर की मृत्यु कब हुई थी? तो जहांगीर की मृत्यु हो जाती है, आपको पता होगा जहांगीर की मृत्यु हो जाएगी कब? जहांगीर की मृत्यु कब हुई थी? वन मिनट रुकना। जहांगीर की मृत्यु कब हुई थी? तो ये होती है 1628 में। कब? 1628 में जहांगीर की मृत्यु होती है। उसके बाद में जहांगीर का बेटा जो होता है खुर्रम, जिसे हम शाहजहां कहते हैं, वो कहाँ बैठता है? गद्दी पर बैठता है। अगले बात करते हैं जहांगीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो जहांगीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? आपको कश्मीर में हुई थी। कहाँ हुई थी? कश्मीर में होती है जहांगीर की मृत्यु। अब बात करते हैं शाहजहां। शाहजहां का वास्तविक नाम क्या था? शाहजहां का वास्तविक नाम खुर्रम हुआ करता था। बात करते हैं शाहजहां का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो शाहजहां का जो राज्याभिषेक हुआ था वो हुआ था 1628 में। कब हुआ था? 1628 में ही राज्याभिषेक हो जाता है। अगली बात करते हैं अर्जुमंद बानो बेगम, जिसे मलिका ए जमानी की उपाधि प्रदान की गई थी, इतिहास में से किस नाम से जाना जाता है? तो इसे मुमताज महल के नाम से जाता है, शाहजहां की बेगम। अगली बात करते हैं मुमताज महल का वास्तविक नाम क्या था? तो मुमताज महल का वास्तविक नाम अर्जुमंद बानो बेगम था। कौन था? अर्जुमंद बानो बेगम। अगले बात करते हैं शाहजहां का ज्येष्ठ पुत्र कौन था अथवा शाहजहां के सबसे बड़े पुत्र का नाम क्या? तो शाहजहां के सबसे बड़े पुत्र का नाम था दारा शिकोह। क्या था? दारा शिकोह। चार बेटे थे, औरंगजेब, शाहशुजा, मुराद, दारा शिकोह। तीन बेटी थीं, रोशन आरा, बात करते हैं जहां आरा, रोशन आरा, गोहन आरा, ये आपको ध्यान रखना है। तो शाहजहां के ज्येष्ठ पुत्र कौन था अथवा शाहजहां के सबसे बड़े पुत्र का नाम क्या था? तो वह था दारा शिकोह। अगली बात करते हैं दारा शिकोह का, दारा शिकोह किसका पुत्र था अथवा दारा शिकोह के पिता का नाम क्या था? तो शाहजहां था। ठीक है, तो ये अपना होता है पूरा की पूरा लेक्चर खत्म। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने यूनिट नंबर जैसे बात करें फोर से यूनिट नंबर फाइव से लेकर यूनिट नंबर आपके एट तक मैंने कंप्लीट करा दिए। तो दो वीडियो में आपको मिलेगा एमसीक्यू क्वेश्चन। हो सकता है कि घंटे से ऊपर की क्लासें हों, मगर फिर भी आपको क्या है बहुत बेहतरीन यहाँ पर पढ़ाने की कोशिश की है, एक एक क्वेश्चन को आपको समझाने की भी कोशिश की है, और हो सकता है आ, कि जितना मेरा देना था उतना मैंने आपको दिया, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को देना सब्सक्राइब, ठीक है, बेल आइकन को प्रेस भी कर देना। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।